हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे ही होंगे। तो अभी morning में मैं बता रही थी ना कि बारिश होने वाली है, मौसम एकदम घेरा हुआ है और जस्ट आधे घंटे बाद इतनी बारिश हुई, इतनी बारिश हुई, आधा पौन घंटा एकदम लगातार वो तेज़ वाली जो बारिश होती है ना वो वाली हुई। लेकिन हाँ, उसके बाद मौसम खुल गया और इतनी गर्मी हो रही थी, हवा तो बिल्कुल चली नहीं रही थी। और ये जब ऑफिस से आए ना तो हम लोग आज घर चले आए। और ये देखिए बच्चे कहीं भी होते हैं ना, जैसे ही कैमरा स्टार्ट करिए तो बच्चे आप लोगों को हाय हेलो करने के लिए आ ही जाते हैं। ये चीज़ बच्चों की ना सबसे अच्छा लगता है। और आज मैं नहीं कर रही हूँ ब्लॉगिंग क्योंकि मैं बैठी थी, मैं सोची अब घर पे गए हैं, थोड़ा देर बैठे हैं तो ब्लॉगिंग ना स्टार्ट कर, लेकिन आज ये स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ पे देखिए तो सारे बच्चे आ गए हैं खेलने के लिए। जब भी हम लोग आते हैं ना, जैसे ही ताला खुलता है तो सारे बच्चे कहीं पे भी होंगे वो आ जाते हैं यहाँ पे खेलने के लिए, क्योंकि बड़ा स्पेस मिलता है और जिया का भी बड़ा मन लगता है। बहुत दिन बाद आती है और सब बच्चों के साथ मिलती है ना, अपनों का तो बात ही कुछ और रहता है। तो इसको खेलने में बहुत मज़ा आता है क्योंकि वहाँ पे क्या है ना कि अकेले अकेले रहती है तो कहीं आना जाना उतना है ही नहीं और ना ही इतना बड़ा छत है कि खुले में खेल सके बच्चे। तो ये देखिए बच्चे कितना खुश हो रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा। ना यहाँ से हम लोग सोच के जाते हैं कि घर जाएंगे तो थोड़ा देर हम लोग बैठ के आपस में बात करेंगे, लेकिन ना आपको अकेला तो रहने ही नहीं देंगे, आप लोग को कोई भी बात करने नहीं देंगे बच्चे। और सब लोग यहीं पे हा हा ही ही रहता तो बड़ा मन लग जाता है। इसीलिए मैं कहती हूँ ना कि जल्दी से घर बन जाए। यहाँ पे एक दो घंटा भी बैठ जाइए ना तो आप बोर नहीं होंगे और टाइम का पता ही नहीं चलेगा कि कैसे टाइम बीत गया। तो यहाँ पे बच्चे खेल रहे थे बर्फ़ पानी और मेरा बड़ा मन कर रहा था कि मैं भी बर्फ़ पानी खेलूं, लेकिन ना बच्चे बहुत ज़्यादा थका देते हैं, दौड़ा दौड़ा के इतना बड़ा छत है तो ना दौड़ते दौड़ते थक जाते हैं। इसीलिए मैं बर्फ़ पानी में कभी भी नहीं जाती हूँ। और बच्चे बार बार आएंगे, चलो चलिए ना खेलने, चलिए ना खेलने, हम नहीं बर्फ़ पानी तो हम नहीं खेलने वाले हैं, बहुत थकावट हो जाती है। और जिया का मन लग जाता है। तो जीसू यहाँ नहीं है, जीसू वाले छत पे है, यानी कि इरफान उरफान है ना, तो वहाँ पे बैठ के बात कर रहा था। और ये आप लोगों को व्यू दिखा रहे हैं। बरसात के टाइम में इधर पूरा हरा हरा तो बहुत अच्छा लगता है, बैठ जाइए छत पे ना बहुत अच्छा लगता है। तो अभी बारिश हुई थी तो उससे भी थोड़ा सा मौसम और अच्छा हो गया। वहाँ पे देखिए ना सब बच्चे खेल रहे हैं <laughs> ग्राउंड में और यहाँ पे पानी भरा था थोड़ा, तो बार बार बच्चे खेलते खेलते ना गिर रहे थे, फिर भी खेल रहे थे, तो बड़ा अच्छा लग रहा था और अपना बचपन का दिन याद आ रहा था। हम लोग भी पहले ना ग्राउंड में ही खेलते थे, थोड़ा अच्छा लग रहा था। और यहाँ पे बैठे बैठे जब सब बच्चे खेल लिए तो फिर हम लोग बैडमिंटन खेलने लगे। और बहुत दिन बाद ये बैडमिंटन खेले। मैं तो जब भी आती हूँ तो बीच बीच में खेल लेती हूँ, लेकिन ये बहुत कम खेलते हैं। और इनके ना राइट हैंड में हल्का सा दर्द रहता है।
तो ये जल्दी खेलना पसंद नहीं करते, लेकिन मैं बोली कि चलिए ना खेले, तो मेरे लिए खेलना स्टार्ट किया और ज़रा ही देर खेलते हैं उसके बाद देखिए वो अपना हाथ ना दबा रहे हैं। और ये वीडियो जिया बना रही है जो कि बहुत हिल हिल के हिल हिल के बना रही। और मैं ना मुझे बैडमिंटन खेलना अच्छा लगता है क्योंकि बचपन से हम लोग खेले कूदे ना, तो जब बैडमिंटन देखते हैं तो मेरा मन कर जाता है खेलने का। लेकिन हाँ, घर में सबसे अच्छा जुनैद खेलता है। जुनैद के साथ मेरा थोड़ा सा ट्रेनिंग ना अच्छा लगता है, तो हम लोग अच्छा एंजॉय कर लेते हैं। और ये तो खेलते कम है, इधर उधर दौड़ना पसंद नहीं करते हैं और बैडमिंटन में थोड़ा बहुत तो भागा दौड़ी हो ही जाता है, तो ये चाहते हैं ना एक जगह खड़े रहो और बस वहीं से खेलते रहो। तो ये देखिए अब ये नहीं समझ में आ रहा, मुझे नहीं आता है कि या इन्हें नहीं आता। अब ये देखिए ये सब बच्चे आ गए ना, अब ये लोग भी जिद करने लगते हैं मेरे साथ खेलिए मेरे साथ खेलिए। तो अभी जब इनके साथ खेल लेंगे तो फिर बच्चों के साथ भी थोड़ा देर खेलेंगे। अच्छा खासा हम लोग ना आए वहाँ से तो सात आठ बजे हम लोग आए थे घर से, तो बहुत देर तक हम लोग खेले। तो यहाँ पे मैं और जिया खेल रहे हैं, थोड़ा देर जिया के साथ खेलेंगे, उसके बाद जितने भी छोटे मोटे सब आ जाएंगे। तो यहाँ देखिए अब सब लोग बैडमिंटन अपना अपना लेकर आए और हम लोग का तो एक ही बैडमिंटन था नीचे, एक बैडमिंटन और लेके वहाँ पे रखना है। जो एक और जो सेकंड वाला था ना वो टूट गया है यहाँ पे, तो अब फिर से मंगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं जब बोली सिफा से, सिफा बोली कि चलिए ना खेलते, मैं कहा अच्छा आओ। तो आरिज बोला नहीं मैं खेलूँगा। तो अब आरिज का अभी दो तीन बार तो कॉक ऊपर जाके ना फंस जाती है टीने पे, तो बार बार जा जा के हम लोग को निकालना पड़ा था। और ये वीडियो ये बना रहे हैं क्योंकि ये तो खेल ही नहीं रहे थे, तो ये वीडियो बना रहे थे। काफ़ी लंबी क्लिप हो गई ना, तो अच्छा लग रहा था इसीलिए क्लिप बनाए पड़े थे। और सुबह का टाइम है, धूप अच्छी खासी निकल गई है, सिलेंडर वाला कल नहीं आया तो आज हो सकता आएगा। कल सिलेंडर ख़त्म हो गया था क्योंकि कॉलोनी में जब घूमते हैं ना तो ख़त्म हो जाता है, तो फिर उधर ही से निकल जाते हैं, फिर नेक्स्ट डे आते हैं। तो मैं जिया से बोली ना कि जितना भी जीन्स उन्स है वो मोटा है, सूखा नहीं था, तो मैं बोली कि बाहर धूप निकला है तो डाल दो। आज बगल वाली भाभी भी वॉशिंग मशीन निकाली थी तो वो भी डाली है, तो जितना थोड़ा बहुत जो स्पेस है ना उसी में जिया जीन्स डाल देगी। फिर जब भाभी का जब चादर सूख जाएगा तो फिर बाकी में डाल देंगे। और हम लोग ना रात भर तार लगा हुआ था तो सारा जो भी था वो सब सूख चुका है, लेकिन ये है ना कि धूप तो दिखाना ही पड़ेगा ना तो फिर स्मेल आने लगेगी। तो मैं बोली आधे आधे घंटे के लिए ही, लेकिन पूरा धूप में डाल दो तो सूख जाएगा। तो यहाँ पे जिया का ऑनलाइन क्लास भी चल रहा है, वो जो बीच में जो गैप होता है ना तो उसी में थी, तो जिया बोली कि लाइए मैं डाल देती हूँ, ज़्यादा तो था नहीं डालने के लिए।
तो अभी आ रही थी, बोली मम्मी कुछ और दे दे दीजिए, तो कुछ और भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए तो ये morning में तार निकाल दिए थे क्योंकि बहुत ना झालर मुँह पे लग रहा था बार बार आने जाने में, तो अच्छा नहीं लगता है ना कितना भी है। और जब बाहर धूप निकल गई थी तो अब तो इसे बाहर ही डाल के सुखाना था। तो ये देखिए तो यहाँ पे सारा ना छाट छाट के मैं अलग कर दी हूँ। पहले तो अपना जो सूट वूट है, मेरा जो सूट है मैं पीछे तार पे डालती हूँ, तो उसको अलग कर दिए हैं, जो बाहर डालना है उसे अलग कर दिए हैं। और तौलिया वौलिया था तो ये सब अभी जाके पीछे डाल देंगे तो थोड़ा धूप लग जाएगा। ये सब में भी, इसमें भी स्मेल आने लगती है क्योंकि नहा नहा के ना सब आके इधर उधर रख देते हैं, जो कि सूखता तो है नहीं, फिर उसमें स्मेल आने लगती है। तो तौलिया वौलिया बाहर डाल दिए हैं और लेके चलते हैं अपना भी, और सूट वूट बाहर डाल देते हैं। तो पीछे धूप अच्छी खा, और ये सूख चुका है, बस इसको हल्का सा धूप दिखाना। और ये भी लेके चलते हैं, तो इसे बाहर डालेंगे, इसे पीछे नहीं डालेंगे, पीछे इतना स्पेस नहीं है कि पूरा अट जाएगा। तो यहाँ पे देखिए तो बगल वाली भाभी का चादर सूख चुका था, तो जिया बोली कि मम्मी भी है स्पेस और धूप भी है तो और डाल दें, तो हम बोले अच्छा ठीक है और भी डाल दो। तो बस यहाँ पे और बगल वाली भाभी खड़ी थी तो जिया को बोल रही थी कुछ, तो जिया हंस रही थी। और मैं खाना बना रही थी इसीलिए मैं बाहर उतना नहीं गई, नहीं तो फिर बात करने लगी तो फिर बात ही करने लगी है। तो यहाँ पे मैं आई तो सारा हट चुका है, झालर बत्ती <laughs> जो झालर मुंह पे लगा था वो सब हट गया। अब बिस्तर उस्तर ठीक कर देते हैं। और आज ये ऑफिस नहीं गए हैं, आज घर में हैं, तो बस आज जल्दी जल्दी खाना वाना बनाना नहीं तो ऐसे क्या था कि morning में ही खाना बन जा रहा था तो दिन में उतना काम नहीं हो रहा था, लेकिन हाँ आज है कि खाना भी बनाना है। तो बस बेड वेड ठीक कर ले और इधर सोफ़ा का कवर ठीक करना है, झाड़ू नहीं लगाए अभी, तो सब काम करने के बाद फिर झाड़ू पोछा और साथ साथ में खाना भी बनाते रहेंगे तो सब कुछ हो जाएगा। और साइड में ना मैं क्या कहते हैं बार बार खिड़की पे देख रही थी कि सिलेंडर वाला तो नहीं आया, सिलेंडर वाला तो नहीं आया, इसलिए क्योंकि वो जो आता है ना ओ टी पी वो मुझे बार बार ना देखना पड़ता है, ध्यान ही से उतर जाता है उसका नंबर, तो मैं बार बार देख देख के फ़ोन पे याद करती हूँ, उसके बाद फिर भूल जाती हूँ। <laughs> अभी जब सिलेंडर वाला आएगा ना तो देखिएगा मैं फिर भाग के आती हूँ पहले देखने के लिए कि क्या था नंबर। तो मेरे फ़ोन पे नहीं आता है, इनके फ़ोन पे आता है, लेकिन वो ये ना स्क्रीनशॉट भेज देते हैं कि जब भी सिलेंडर वाला आएगा तो बता के ले लेना। तो यहाँ पे मेज पोस भी झाड़ देते हैं क्योंकि अभी टेबल पे ही मैं सुबह बैठी थी, जब हम लोग चाय पी रहे थे ना तो टेबल पे ही बैठे थे और खिड़की में से बाहर देख देख के <laughs> चाय पी रहे थे, तो पूरा एकदम मेज पोस ख़राब हो गया था।
और बहुत ज़्यादा गर्मी है। बारिश कल हुई, ये ना जो हल्की-फुल्की जो बारिश होती है ना, वो सबसे ज़्यादा ख़तरनाक होता है। और हर घर में आजकल तो सुनने में आ रहा है कि सर्दी, खांसी, बुखार सबको आए दिन ये हो रहा है, क्योंकि मौसम जो चेंज हो रहा है, कभी ठंडा हो जा रहा है, कभी गर्म हो जा रहा है। तो ये देखिए सिलेंडर वाले भैया आ गए हैं और ये देखिए सिलेंडर लेके चढ़ रहे हैं। और जब मैं पहले वो नीचे खड़े थे, जब मैं कैमरा उठाई ना तो मुझे देख के वो रुक गए, फिर चढ़ने लगे। वो बाद में सोच रहे होंगे कि ये क्यों वीडियो बना रही थी, तो यहाँ ये आ गए थे। तो यही ले रहे हैं सिलेंडर और मैं बोली कि एक बार चेक कर लीजिए। जब भी होता है तो मैं पहले इनसे बोलती हूँ कि सिलेंडर चेक कर लीजिए, उसके बाद ही दीजिएगा। तो ये पैसा वैसा ले लिए हैं और मुझे ओ टी पी याद था, मैं बता भी दी। और आज का ब्लॉग यहीं पर एंड करेंगे। I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।